Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, कई बार गाड़ी खरीदते समय सही जानकारी नहीं होने के वजह से हम उन चीज़ों के लिए या उन सर्विसेज के लिए पैसा पे कर देते हैं जिनके लिए हमें पैसा नहीं देना चाहिए। अब कई बार मुझे मेल आता है, बहुत सारे लोग Instagram में भी मैसेज करते हैं और मुझसे HSRP यानी कि High Security Registration Plates के बारे में, उसके नियमों के बारे में पूछते रहते हैं, क्योंकि अक्सर लोग ये फेस करते हैं कि कई बार ये हो जाता है कि जो शोरूम का सेल्समैन है या सेल्स एग्जीक्यूटिव है वो कस्टमर से HSRP के लिए अलग से पैसे की डिमांड करता है। कई बार बहुत से लोग ये भी फेस करते हैं कि जो सर्विस सेंटर का टेक्नीशियन है या फिर जो हमारा सर्विस एडवाइजर है वो कस्टमर से गाड़ी में number plate फिक्स करने के लिए, उसे पंच करने के लिए भी पैसा मांगता है। तो एज अ कस्टमर आपको पता होना चाहिए कि HSRP से जुड़ा हुआ क्या-क्या नियम है और इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें। साथ ही अगर आपको भी इस तरह का कोई भी डाउट है या आप किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर डिटेल वीडियो चाहते हो तो आप मुझे Instagram में मैसेज कर सकते हो। Mechanical Tech Hindi के नाम से Instagram आईडी है। Instagram का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप Instagram में भी चैनल को जरूर से फॉलो कर ले। अब देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि आप कोई भी गाड़ी खरीदते हो, टू व्हीलर है, थ्री व्हीलर है, फोर व्हीलर है, कोई भी गाड़ी है, तो गाड़ी का जो कॉस्ट होता है उसमें बहुत सारे हिडन चार्जेस होते हैं जिसके बारे में हमें पता नहीं होता है। और ये जो HSRP का जो कॉस्ट है वो भी ऑलरेडी गाड़ी का जो कॉस्ट है उसमें इंक्लूडेड होता है, यानी कि टेक्निकली जो HSRP होता है वो फ्री नहीं होता है, हम उसके लिए पैसा पेमेंट कर देते हैं पहले से ही। अब मैं आपको यहां पे यह भी क्लियर कर दूं, टू व्हीलर्स के लिए HSRP का कॉस्ट होता है 400 से 500 रुपए और फोर व्हीलर्स के लिए कॉस्ट होता है 1000 से 2000 रुपए। अब देखिए, दिक्कत यहां पे आता है कि कई बार बहुत सारे जो शोरूम के सेल्समैन होते हैं या सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं वो कस्टमर को कहते हैं कि आपको number plate के लिए अलग से 500, 1000 या 2000 रुपए देने होंगे, और जानकारी नहीं होने की वजह से बहुत से लोग वो पैसा दे भी देते हैं अलग से। बहुत बार यह भी दिक्कत आता है कि सर्विस सेंटर में जब गाड़ी में जो number plate उसे पंच कराना होता है तो वहां पर टेक्नीशियन या जो जो सर्विस एडवाइजर है वो ये कहता है कि आपको ये लगाने के लिए 100, 200 या 500 रुपए देना होंगे। लोग वहां पे भी पैसा दे देते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये इलीगल है, आपको पैसा देने का, कोई भी पैसा एक्स्ट्रा देने का जरूरत नहीं है, ना तो शोरूम में ना तो सर्विस सेंटर में देने की जरूरत है। अब अगर कभी ऐसा सिचुएशन आ जाए कि आपसे पैसा मांगा जाए तो आप दो तरीका अपना सकते हो। सबसे पहला तरीका बहुत ही बेसिक सा है, आप सिंपली क्या करें कि जो शोरूम का मैनेजर है या फिर जो सर्विस सेंटर का मैनेजर है, आप उसको इस बात के लेकर इन्फॉर्म कर दे कि मुझसे पैसा मांगा जा रहा है, तो 90% तो ये चांस है कि वहीं पे आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं क्योंकि मैंने भी BAJAJ के सर्विस सेंटर में एज अ वर्कशॉप मैनेजर काम किया है। मैंने हजार से भी ज्यादा गाड़ियों का जो HSRP number plate है वो पंच करवाया है, तो मैं आपको बता सकता हूं कि इसका पैसा वहां पर नहीं लगना चाहिए।
लेकिन फिर भी अगर मैनेजर ये बात नहीं माने और आपको पैसे देने के लिए मजबूर किया जाए तो अभी आप अपने स्क्रीन पे मोस्टली जो टू व्हीलर्स कंपनी की बाइक्स इंडिया में या Scooter इंडिया में देखने को मिलते हैं तो उनका आप Toll Free Number देख सकते हो। ये सर्विस सेंटर का नंबर नहीं है, ये डायरेक्ट कंपनी का नंबर मैं आपको दिखा रहा हूं और ये सारे नंबर्स मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो अगर इस तरह के किसी भी प्रॉब्लम में आप फंस जाए तो सीधा आप इन नंबर में कॉल करें और वहां पे कंप्लेन रजिस्टर कर दे कि आपके पास कौन सी गाड़ी है, आपने किस डीलर से खरीदा और आपसे क्या डिमांड किया जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि यह भी एक बेहतर तरीका होता है और इस तरीके से भी जो आपसे HSRP के लिए पैसा मांगा जा रहा है तो वो आप उस प्रॉब्लम से दूर हो सकते हो। तो फ्रेंड्स, मेरा काम यही है कि आप लोगों को जो गाड़ियों से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें होती है जिसका जो, जिसके बारे में बहुत सारे आम लोगों को पता नहीं होता है और लोग अनजाने में HSRP के लिए अलग से पैसा पे कर देते हैं, तो आप ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी से अगली बार जब आप गाड़ी खरीदो तो आपको इस बारे में हेल्प जरूर होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.